दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो भी लड़की 2024 में इंटर पास की है उनको चालीस हजार रुपया तक मिल सकता है। ये कैसे मिलेगा इसके बारे में हम डिटेल्स में जानकारी देने वाले हैं। 2024 में जो भी लड़की पास है आप उनको वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा, चाहे फर्स्ट डिवीजन हो, सेकेंड हो या थर्ड हो, आपके घर परिवार में हो या कोई भी आपके पहचान में, तो उनको जरूर वीडियो शेयर कीजिएगा। क्योंकि दोस्तों बिहार सरकार द्वारा जो है यहाँ पे प्रोत्साहन राशि के तौर पर चालीस हजार दिया जाता है और इसके लिए ऑनलाइन शुरू भी हो चुका है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कौन कौन सा स्कॉलरशिप है, ऑनलाइन आवेदन कहां से करना है, क्या जानकारी है, लेटेस्ट अपडेट आपको हम समझाने वाले हैं। क्योंकि ज़्यादातर लड़की को जो है योजना के बारे में पता नहीं होता है, जिसके कारण वो लाभ नहीं ले पाते हैं। ऐसे में उनको सही जानकारी होगा, गाइडेंस होगा तो जरूर आवेदन करेंगे और उनको पता भी चल जाएगा कि किसको यहाँ पे चालीस हजार मिल रहा है, किसको पंद्रह हजार मिल रहा है, किनको पंद्रह हजार यानी कि पच्चीस हजार मिल रहा है, यानी कि अलग अलग जो अमाउंट है सब कुछ समझ में आ जाएगा कैसे चालीस हजार पूरा रुपया पुर जाता है। तो प्लीज वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, इसका प्रोसेस हम बताने वाले हैं। ऑनलाइन शुरू हो चुका है, लास्ट डेट भी इसका जारी है, तो आप लोग जरूर इस वीडियो को देखिए। चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी जानकारी मिल जाए। और चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का जो लेटेस्ट अपडेट है सबसे पहले हम लेके आते रहते हैं। दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको आना होगा Bihar help dot I N पे। जैसे सर्च करेंगे Bihar Help तो बिहार का number one education portal open हो जाएगा। यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप का कैटेगरी मिलेगा, ओपन कीजिएगा। यहाँ पे आपको दो आर्टिकल ओपन करना है। एक दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए, आप अब देखने को मिल रहा होगा bihar board twelfth first division scholarship, इस पे आपको क्लिक करना है, इसको ओपन करना है। एक और है यहाँ पे मुख्यमंत्री मेधावृत्ति योजना। दोस्तों आपको बताते हैं, यहाँ पे हम समझाते हैं हर एक चीज थोड़ा सा डिटेल्स में। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो है स्कॉलरशिप जो है, दो स्कॉलरशिप जो है इंटर पास लड़की को यहाँ पे मिल सकता है। एक नंबर में दोस्तों मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना हो गया, जो कि इंटर पास करने पे किसी भी कैटेगरी का लड़की है, यानी कि दोस्तों एस टी एस सी हो, जनरल हो, ओबीसी हो और फर्स्ट सेकेंड थर्ड किसी भी डिवीजन से पास है तो उनको बिहार सरकार द्वारा जो है पच्चीस हजार रुपया दिया जाएगा, जिसका ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है। पंद्रह अप्रैल तक शुरू हुआ था, पंद्रह अप्रैल से पंद्रह मई तक, सॉरी इसका लास्ट डेट है पंद्रह मई तक, इसका भी आवेदन शुरू हो गया है। ये पच्चीस हजार रुपया हो गया। एक दोस्तों और स्कॉलरशिप है, उसका भी ऑनलाइन शुरू हो गया, जो कि यहाँ पे ये वाला स्कॉलरशिप जो है बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट है जिनको पता नहीं है। ये दोस्तों है मुख्यमंत्री मेधावृत्ति योजना। दोस्तों ये स्कॉलरशिप मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अलावा दोस्तों ये एक्स्ट्रा पैसा, मतलब कि दोनों स्कॉलरशिप का लाभ एक लड़की ले सकती है। इसमें दोस्तों फर्स्ट और सेकेंड डिवीजन जो लड़की है तो जो है S T S C candidate जो है उसको ही इस योजना का आवेदन का लाभ वो ले सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों स्कॉलरशिप, इसमें आपको पंद्रह हजार रुपया डायरेक्ट मिलता है फर्स्ट डिवीजन को, और सेकेंड डिवीजन को यहाँ पे आठ दस हजार रुपया दिया जाता है। तो पंद्रह हजार रुपया ये हो गया और पच्चीस हजार रुपया कन्या उत्थान योजना हो गया, यानी कि चालीस हजार रुपया हो गया। और दोनों स्कॉलरशिप का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और ऑनलाइन कैसे करना है, यहाँ पे लिंक तो दिया हुआ है ही ऑनलाइन अप्लाई का, लेकिन प्रॉपर यहाँ पे वीडियो भी हमने दे दिया है। इस वीडियो को आपको पूरा वॉच करना है, जिसमें आपको स्टेप बाय स्टेप बताया गया है कि पंद्रह हजार रुपया के लिए कैसे ऑनलाइन करना है। Only S T S C candidate होना चाहिए और फर्स्ट और सेकंड डिवीजन, बाकी कोई भी लड़की हो फर्स्ट सेकंड थर्ड किसी भी डिवीजन से आते हैं तो वो जो है यहाँ पे पच्चीस हजार के ऑनलाइन कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पे चालीस हजार रुपया जो है S T S C candidate को मिल जाएगा। और अगर दूसरे कास्ट के जो है जनरल ओबीसी हो गए तो उनको जो है बाकी कैंडिडेट को यहाँ पे पच्चीस हजार रुपया मिलेगा। तो यहाँ पे आप समझ लिए। और एक और स्कॉलरशिप दोस्तों हो गया जो कि आप ग्रेजुएशन जैसे एडमिशन लेंगे इंटर के बाद तो आप अप्लाई कर सकते हैं Bihar post matric scholarship portal पे। दोस्तों ये जो है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप पोर्टल पे आवेदन होगा, तो इसका अभी डेट आया नहीं है, इस पे लड़का लड़की सब आवेदन कर सकते हैं। तो इसका ऑनलाइन अभी शुरू नहीं हुआ है, जल्द शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने क्लियर कर दिया। और इस स्कॉलरशिप जो पच्चीस हजार मिलेगा इसका भी वीडियो आपको इसी वेबसाइट पे दोस्तों यहाँ पे मिल जाएगा, जिसको देख के आप फॉर्म भर सकते हैं। अभी फिलहाल रजिस्ट्रेशन हो रहा है, रजिस्ट्रेशन आपको दोनों में कर लेना है जो एलिजिबल है, जिसमें नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे लिस्ट वगैरह का भी लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हैं अपना नाम वगैरह, यहाँ पे verify name and account details इस पर क्लिक करके कि आपका नाम है या नहीं, आप पैसा ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे कॉलेज व्यू पे क्लिक करेंगे लिस्ट आ जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे इसमें भी आपको दोस्तों एलिजिबिलिटी आप चेक करने के लिए आपको इस वेबसाइट पे ऑनलाइन अप्लाई वाले पे आना है। और इसमें भी दोस्तों आप लोग जो है चेक कर सकते हैं इस वेबसाइट पे आके। होम पेज पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे क्योंकि ये तो अप्लाई वाला लिंक है। और यहाँ पे दोस्तों एक लिंक यहाँ पे अभी आया है, देख लेते हैं एक बार, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज समराइज लिस्ट है, इस पे हम क्लिक करके यहाँ से भी चेक कर सकते हैं कौन से डिस्ट्रिक्ट में कितना स्टूडेंट एलिजिबल है, ये देख सकते हैं। अभी स्टूडेंट का एग्जैक्ट जो है यहाँ पे verify name and account details पे हम क्लिक करते हैं, इसमें अभी लिंक आया नहीं है, लेकिन ऑनलाइन इसका हो रहा है, इस पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दो स्कॉलरशिप हो गया, आप लोग अप्लाई कीजिए। कोई भी जानकारी चाहिए नीचे कमेंट कीजिएगा, कोई और कंफ्यूजन है नीचे जरूर बताइए हमें। चलिए मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।